क्वार्टर वन के नंबर आने वाले हैं, उससे पहले हमारे पास क्वार्टर फोर के नंबर हैं अभी तक, वो कैसे रहे वो उससे हमें ये आइडिया लग जाएगा कि आने वाले टाइम में कंपनी कैसा परफॉर्म कर सकती है, क्या किस तरह से सिनेरियो रह सकता है। फोकस करते हैं सबसे पहले इसके सेल्स के ऊपर। किसी भी कंपनी के लिए जो मर्जी की कंपनी उठा लो, अगर उसकी सेल्स नहीं आ रही तो बाकी नंबर्स अपने आप चेंज हो जाएंगे, डाउन ट्रेंड में, डाउन ट्रेंड में चले जाएंगे। अगर हम बात करें इसके टेन परसेंट, ऑलमोस्ट इलेवन परसेंट की उसमें जंप रही है वाई ओ वाई बेसिस पे, इसे आप अच्छा कह सकते हो। नेक्स्ट अगर हम फोकस करें इसके प्रॉफिट के ऊपर, नेट प्रॉफिट के ऊपर, अगेन ये आपको 23 प्लस उसमें जंप दिखाई दे रही है वाई ओ वाई बेसिस पे। Again this is second point हो गया हमारे जो पॉजिटिव हो गया। नेक्स्ट अगर बात करें इबिटा के ऊपर, इबिटा में 25% प्लस की जंप दिखाई दे रही है, again this is super positive for us. अगर हम बात करें इन सबके बाद जो हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट होता है ईपीएस। ईपीएस इस कंपनी के थे 14 2020 मार्च में और अभी हो चुके हैं, यानी लास्ट क्वार्टर की बात करें, लास्ट क्वार्टर यानी मार्च 2021 तक की बात करें 18 के ऊपर हो चुके हैं। यहां पे हमें चीजें क्या समझ में आ रही है, सिर्फ नंबर पढ़ना है या फिर नंबर से ये समझ में आना है कि चीजें कोविड से बहुत सारी इंडस्ट्रीज में अभी भी इंप्रूवमेंट नहीं आया है या फिर बाकी चीजें सुधरी नहीं है। इसमें आपको चीजें समझ में आ रहा है कि अच्छी बात हुई है, इंप्रूवमेंट शुरू हो चुका है। इसके बाद अगर चीजें शुरू हो चुकी तो लॉन्ग रन में कंपनी ने किस तरह से रिटर्न दिया है आपको यहाँ दिखाई पड़ रहा है। ये इसका कंपनी का Ajanta Pharma की हम बात कर रहे हैं आज के दिन, लॉन्ग रन का रिटर्न का चार्ट है। एक टाइम में इसका जो मैक्सिमम लो है वो 2.73 के आसपास था और जो मैक्सिमम हाई है 2197 का, यानी दो रुपए का शेयर कहां 2000 से ऊपर चला गया, आपको ये चीजें समझ में आ रही है। और रिटर्न किस तरह से दिया है आपके सामने है। वहीं बात करें बीच में आपको एक करेक्शन भी दिखाई दे रहा है जो है कोविड का फॉल। कोविड के फॉल के वजह से बहुत सारी इंडस्ट्री, बहुत सारे उस इंडस्ट्री के शेयर अभी तक रिकवर नहीं हो पाए। आपको इसमें क्या दिखाई दे रहा है, वी शेप रिकवरी दिखाई दे रही है, जिस तरह से गिरा था उसी तरह से ऊपर भी आया है। इसका वजह क्या है, एक तो इस इंडस्ट्री को कोविड के वजह से कुछ फायदा मिला है, फार्मा इंडस्ट्रीज को, केमिकल इंडस्ट्री को एंड उसके IT industry को, प्लस उसमें से भी अगर कोई शेयर अच्छा हो जाता है तो इंडस्ट्री अगर दो की रफ्तार से बढ़ती है तो जो शेयर होते हैं वो चार या आठ की रफ्तार से बढ़ते हैं। ये आपको कुछ इसमें कुछ पैटर्न बनता हुआ दिखाई पड़ रहा है। रिटर्न तो अच्छे रहे लेकिन उसको ड्राइव किसने किया, जैसे कि हमारी बात हुई सेल्स नहीं होंगे अच्छे तो सारे नंबर नेगेटिव में चले जाएंगे, लेकिन सेल अच्छी होगी तो ऑटोमेटिक सब अपने आप सब पॉजिटिव में हो जाएंगे। किसी भी कंपनी के लिए वर्ल्ड लेवल की बात कर रहे हैं, पांच साल में इसकी सेल्स थी इलेवन परसेंट प्लस थी। वहीं बात करें जो अच्छी थी दस परसेंट से ऊपर को मैं अच्छा मानता हूं। वहीं बात करूं तीन, तीन साल में फोर्टीन इंप्रूवमेंट शुरू हो चुका है। वहीं बात करें एक साल में किस तरह से चीजें डबल होते हुए दिखाई दे रही है या फिर चीजें इंप्रूव हो रही काफी अच्छे वे में, आपको यहाँ चीजें समझ में आ रही है। सेल्स बढ़ रही है, सेल्स बढ़ रही तो प्रॉफिट ग्रोथ डेफिनेटली बढ़ेगा। पांच साल में ऑलमोस्ट टेन परसेंट के आसपास, तीन साल में sixteen plus, this is good, and एक साल में fifty three percent, this is super good. तो यहां पे प्रॉफिट ग्रोथ भी कंपनी में बनी हुई है। नेक्स्ट फोकस करें इसका रिटर्न ऑन इक्विटी के ऊपर, आपको यहां दिख रहा होगा ट्वेंटी फाइव जो है उसको मेंटेन किया है, this is good for us, यानी यहां पर कोई भी शिकायत का मौका नहीं है। नेक्स्ट बात करें आरओसी के ऊपर, यहां पर भी चीजें thirty four, thirty 34, 33 यहाँ पर भी कंपनी ने मेंटेन ही किया हुआ है। नेक्स्ट अगर फोकस करें डेट, किस कंपनी के ऊपर एज ऑफ now date बिल्कुल नहीं है, लेकिन अभी तक हमने क्या देखा, जितने भी रेशियोज थे वो हमें सब अच्छा बता रहे हैं, रिटर्न बड़ा अच्छा बता रहे हैं, डेट भी बड़ा अच्छा बता रहे हैं। आगे देखते हैं, जरा आगे देखें तो प्रमोटर के पास जो होल्डिंग है वो मैक्सिमम उन्हीं के पास है, 70 प्लस दिखाई दे रहा है। वहीं अगर बात करें डीआईएस के, जो डीआईएस का इंटरेस्ट बना हुआ है 12% के आसपास, उससे ऊपर की होल्डिंग है। बात करें एफआईएस की 8 प्लस है, यानी जरा कम है लेकिन है, इंटरेस्ट बना हुआ है। बाकी बात करें पब्लिक का, पब्लिक के पास भी 8% प्लस की होल्डिंग दिखाई दे रही है। ये जो होल्डिंग है ये है मार्च 21 के तक की, और जो डेटा बना था ये बना था प्रीवियस डेटा से। आपके सामने डेटा है सितंबर 20 से लेकर जून 21 तक का। प्रमोटर के पास थे 70 प्लस, अभी भी है 70.34, यानी 70.51 से 34, जरा सा ही प्रॉफिट बुकिंग की है या फिर अपने माल को निकाला है, ज्यादा कुछ हाथ नहीं लगा है। एफआईएस की बात करें 7 से हो चुका है 7.71 था सितंबर में, अभी हो चुका है 8.94, ऑलमोस्ट 9 के आसपास, यानी किसने खरीदा है आपको यहाँ पे समझ आ रहा होगा। नेक्स्ट अगर फोकस करें डीआईएस के पास 11 था, वो हो चुका है 11.81, 11.44 से 8, जरा सा ही इन्होंने बढ़ाया, यानी ये समझ लें जितना प्रमोटर ने बेचा है उतना इन्होंने खरीदा है, और ज्यादा कोई टेंशन इन्होंने, कोई टेंशन की बात इन्होंने भी की नहीं है। फोकस करें गवर्नमेंट का, गवर्नमेंट का भी जरा सा इन्वॉल्वमेंट है, बहुत ज्यादा नहीं है। अगर हम बात करें पब्लिक का, पब्लिक के पास था 9.59, अभी है 8.47, जरा सा अपने इंटरेस्ट को कम किया लेकिन उतना ही है, लेकिन पब्लिक का भी कोई ज्यादा है नहीं। अगर इन सब के बाद जैसे हमें दिखाई दे रहा है कि F I S and D I S का इंटरेस्ट बना हुआ है, इन्वेस्टमेंट बना हुआ है, म्यूचुअल फंड कौन से हैं जिन्होंने चार, चार के हम यहाँ बात करेंगे। इसके अलावा जब आप रिसर्च करेंगे आपको और भी मिल जाएंगे जिन्होंने इन्वेस्ट किया हुआ है इस कंपनी के ऊपर। सबसे पहले मेरे ही asset health care fund direct growth, उसके बाद दूसरा एसबीआई मैग्नम ग्लोबल, उसके बाद SBI health care opportunities and उसके बाद मेरे ही एसेट मिड कैप फंड। ये वो चार फंड है जिन्होंने एज ऑफ now इस कंपनी के ऊपर इन्वेस्ट किया हुआ है। सारी अच्छी अच्छी चीजें तो हमने देख ली। अगर हम बात करें इसके प्लेजिंग के ऊपर, प्लेजिंग इस कंपनी के ऊपर है जो है वो हमें अनबाइस्ड होकर आप सभी के सामने रखना होगा। जो मार्च 20 में थे प्रमोटर के पास थे 70.70 से ऊपर के जो होल्डिंग उनके पास थे, अभी भी 70 से ऊपर है, वहां तो कोई टेंशन की बात नहीं है। लेकिन 70 में से जो होल्डिंग रखी थी मार्च 20 में वो था 17 प्लस, 17% से ऊपर की होल्डिंग प्लेज रखी थी। अभी वो चीज होते होते 15.49 आया है, यानी वहां से तो कुछ नीचे आया है, यस जरा सा ही नीचे आया, लेकिन अभी भी प्लेजिंग बनी हुई है। ये हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर स्पेशली किसी भी कंपनी, not only this, कि अगर हम किसी long term investment करते हैं, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है किसी भी कंपनी में, उसके प्लेजिंग के ऊपर हमें ध्यान देना चाहिए। क्या रीजन है, क्यों प्लेजिंग हो रही, कम हो रही है, नहीं हो रही है, जब क्वार्टर वन के नंबर आएंगे तब हमें ध्यान देना जरूर होगा क्या हुआ इस प्लेजिंग का, ये बड़ी है, कम हुई है, उसके पीछे रीजन भी हमें मिल जाएगा जब हम रिसर्च करेंगे। इसलिए इस चीज के ऊपर हमें काफी फोकस करना चाहिए।
बाकी ओवरऑल कंपनीज के जितने भी हम पैरामीटर देखें तो वहां तो हमें बड़ी अच्छी लगी थी। अगर हम बात करें इसके एक्चुअल जो बैलेंस शीट है 18 से लेकर 21 तक का डेटा हमारे सामने है और हम फोकस करते हैं सबसे दो पैरामीटर जो इंपॉर्टेंट होंगे हमारे लिए। पहले ऑपरेटिंग प्रॉफिट, ये जो 2018 में 18 में था हमारे लिए, हमारे पास 658, 19 में एक डिप नजर आ रही है आपको। उसके बाद 20 में 2020 जो कोविड था उसमें भी आपको कुछ रिकवरी आई और एक्चुअल जो रिकवरी आई है, एक्चुअल जो इसको एडवांटेज मिला है इस सेक्टर को, इन शेयरों को, वो आपको 21 तक दिखाई दे रहा है। यानी किस तरह से चीजें जो, जो नंबर थे वो इंप्रूव हो चुके हैं। अगर हम बात करें उसके बाद नेक्स्ट नेट प्रॉफिट के ऊपर, अगेन नेट प्रॉफिट की अगर हम बात करें 469 था 18 में, 19 में एक डिप आया, उसके बाद 20 में कुछ रिकवरी और एक्चुअल जो, जो recovery plus gain plus advantage जो मिला है 2021 में मिला है। आपको समझ में आ रहा है जो जिसके हम बात करेंगे फार्मा सेक्टर, फार्मा शेयरों को एडवांटेज मिला है। उसके बाद ईपीएस आखिरी लाइन पे आप फोकस कीजिए, यहाँ पे 53 प्लस था जो काफी अच्छा था, ऐसी वैसी कंपनी से काफी अच्छा था इसका ईपीएस 2018 में, और अभी हो चुका है 75 प्लस जो एक सुपर गुड है हमारे लिए। इन सबके बाद जो मार्केट में एनालिस्ट बैठे हैं या फिर जानकार बैठे हैं उनकी माने तो 89% एज ऑफ now इसके ऊपर बुलिश है या फिर बाय की रेटिंग दे रही। आपको ना ना इनकी सुननी है ना हमारी सुननी है, अच्छे से अपनी रिसर्च करनी है, अपनी सुननी है और जो आपके फाइनेंशियल एडवाइजर है जिनके पूछ के आप अपनी मेहनत के, मेहनत का पैसा इन्वेस्ट करते हैं उनकी एडवाइस लेनी है, उसके बाद ही कोई डिसीजन लेना है। इन सबके बाद अगर इसके पी रेशियो के या फिर कुछ वैल्यूएशन के ऊपर फोकस करें, इंडस्ट्री पी चलिए 40 के आसपास और ये आपको मिला अभी भी इस रिटर्न के बाद, ऐसे ऐसी चीजों के बाद एंड 27 के आसपास, जो अभी भी आपको अपने इंडस्ट्री पी से नीचे मिल रहा है, पहली चीज। दूसरा ईपीएस बड़ा ही शानदार है इसका, आपको 78 दिखाई दे रहा है जो काफी अच्छा है। उसके बाद बात करें डिविडेंड यील्ड की, डिविडेंड यील्ड उतनी अच्छी नहीं है, क्यों? क्योंकि जो मैं, जो फोकस है कंपनी का ग्रोथ के ऊपर ज्यादा है, इसलिए आपको यहाँ पे चीजें दिखाई दे रही है। बट उसके बाद भी कंपनी डिविडेंड देती है, कम देती है। वो फोकस करें डिलीवरी की, 52% के 53% प्लस की डिलीवरी हुई है आखिरी ट्रेडिंग डे के दिन, तो ये तो हमें यहां से चीज समझ में आ रही। उसके बाद फोकस करते हैं इसके चार्ट के ऊपर। चार्ट को हम समझे, सबसे पहले इसके चार्ट का इसका बिहेवियर, इसका बिहेवियर समझ लेते हैं इसके चार्ट के ऊपर। यानी कि जब भी इसमें जो कोई भी करेक्शन आता है, जब भी इसमें प्रॉफिट बुकिंग आती है, तो मैक्सिमम अपने जो है आपको यहाँ पे दिखाई पड़ रहा होगा अपने 100 डे ईएमए के आसपास, 100 और 50 के आसपास ही आता है, उससे नीचे नहीं आता और वहीं से बाइंग इमर्ज हो जाती है। ये आपको डेटा कई पिछले महीनों से दिखाई, 2021 तक से लेकर अभी तक ऑलमोस्ट अभी जुलाई खत्म होने को आ चुका है, वहां तक का डेटा दिखाई दे ऑलमोस्ट 7 मंथ का। तो उस तरह से इसमें बिहेवियर रहा, रहा है अभी तक। अगर हम इसको जरा सा डीप में समझने की कोशिश करें या फिर बाकी लेवल्स को डिस्कस करें, अगर आप अभी तक प्राइवेट चैनल का पार्ट नहीं बने ना, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक्स प्लस पूरा प्रोसेस मिल जाएगा। अब प्राइवेट चैनल क्या है, यहाँ पे क्या होता है, रियल टाइम बेसिस पे हम मार्केट, हम अपने जो पर्सनल ट्रेड होते हैं वो भी शेयर, शेयर करते हैं आप सभी के साथ, प्लस कुछ एडिशनल सिखाने की कोशिश भी करते हैं कि किस तरह से चीजें मार्केट में हो सकती हैं या फिर हो रही है। चलिए इसको समझते हैं। सबसे पहले छोटे टाइम फ्रेम में यहां पर क्या हुआ, जैसे हमने बात की थी जब अप ट्रेंड में होता है तो 20 डे पे सपोर्ट लेता है, जब मैक्सिमम आता है 50 और 100 के आसपास आता है। और अप ट्रेंड में जैसे इसका ये जो टाइम था, इसके बाद जैसे इसमें ब्रेकआउट है, आप यहां देख पाओगे 20 डे के आसपास सपोर्ट लिया, रेड लाइन जो दिखाई दे रही उसका अच्छा गेन आपको क्विक गेन दिखाई पड़ा था।
उसके बाद अभी क्या हुआ, सेम पैटर्न आपको यहाँ पर ये था इसका कंसोलिडेशन का टाइम, फिर से जो आखिरी कैंडल आपको दिखाई दे रही है ग्रीन कैंडल है, अगेन ट्वेंटी के आसपास सपोर्ट दिया, वहीं से बाउंस बैक किया, इसलिए ये शेयर हमारे यहाँ पे प्राइम फोकस पा जाने चाहिए। यहाँ से अब तीन सिनेरियो आते हैं, तीन क्वेश्चन आते हैं। सबसे पहले जिनके पास है, जिनके पास है उनको कोई टेंशन की बात नहीं, उन्हें तो बस यहाँ से राइड को एंजॉय करना है, जो राइड शुरू हो चुकी है, आने वाले दिनों में आपको और भी ज्यादा दिख सकती है। पहली चीज, जिनको फ्रेश बाइंग करनी है या फिर एवरेजिंग करनी है, उनके लिए ना जिस लेवल के आसपास है वहां पर भी कर सकते हैं। अगर यहां से दूसरी चीज क्या है, यहां पर भी कर सकते हैं। उसके बाद अगर क्या है, अगर आप ब्रेकआउट प्लेयर हैं या फिर ब्रेकआउट की स्ट्रेटेजी को यूज करते हैं, आपके लिए क्या लेवल है, बाईस सौ के लेवल को जैसे ही ब्रेक करेगा इसमें अच्छा क्विक मोमेंटम आ सकता है, जैसे कि हमने रिसेंट में दिखाई दे रहा है जुलाई से पहले अगस्त के एंड तक, कुछ वैसा ही आपको इस, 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 इस जून इसमें भी दिखाई पड़ सकता है। तो इसलिए दूसरा सवाल भी कवर हो जाता है यहां से कि बाईस सौ के ऊपर इसमें फ्रेश बाइंग की जा सकती है ब्रेकआउट वालों के लिए। तीसरा सिनेरियो क्या हो जाता है कि अगर मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग आ गई, ग्लोबल लेवल पर हमें प्रॉफिट बुकिंग दिख गई, तो डेफिनेटली इस शेयर में भी कुछ हिकअप्स आपको दिखेंगे। अगर हिकअप्स दिख गए, उस हिकअप्स के दिन आपको अगर, अगर फिर से ये आपको ट्वेंटी डे ईएमए के आसपास मिल गया, जहां इसने तीन चार दिनों से काफी टाइम भी बिताया था, उसके बाद ही इसमें अपमूव आया, अगर वहां पे मिल जाता है तो वहां पे फिर से एक फ्रेश बाइंग की जा सकती है। यानी जितने कंडीशन हो सकते हैं वो आपके सामने आ चुके हैं। तो अपने अपने स्ट्रैटेजी के हिसाब से, अपने अपने रिस्क प्रोफाइल के हिसाब से, अपने अपने स्ट्रैटेजी के हिसाब से हमें, हम इसको यहाँ से प्ले कर सकते हैं। बट हाँ, इसको अपने वॉच लिस्ट पे जरूर लगा सकते हैं, इसको यहाँ से मोमेंटम को समझ सकते हैं, अपने रिसर्च को कर सकते हैं। चलिए इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं फॉर रेगुलर अपडेट के लिए। बाकी सारी चीजें आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। एग्जिट करें आप वीडियो को, उससे पहले एक दफा देख लीजिएगा।